सबसे पहले तो देखो सभी को नमस्कार और सभी को राम राम भाई, और उम्मीद है सभी स्वस्थ होंगे मस्त होंगे, अपने एग्जाम की अच्छी तैयारी कर रहे होंगे। और आज के इस सेशन में हम बताने वाले हैं सतीश धवन स्पेस सेंटर यानी ISRO SHAR श्रीहरिकोटा का जो ड्राइवर का पेपर चौदह फरवरी 2024 को हुआ है। इसमें जो है एलएमवी और एचएमवी दोनों के लिए जो पेपर हुआ है, पेपर सेम हुआ है, लेकिन ये आपको बता दूं मैं हेवी वाला पेपर मैं आपको शो यहाँ पे करवा रहा हूं, ठीक है। तो इसमें आज मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो गलत हैं, जिनके ऊपर हम ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। आई I mean mean, हमने इसका सॉल्यूशन करवा दिया है, आपको फुल वीडियो का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा या आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम से ले सकते हैं। लेकिन आज इस सेशन में हम केवल उन क्वेश्चंस पर चर्चा करेंगे जो डाउट वाले क्वेश्चन है। तो मैं वन बाय वन उन डायरेक्ट उन प्रश्नों पे जाता हूं जहां पर डाउट है। तो आप भी सोच विचार लीजिएगा कि सच में वो डाउट वाले हैं या नहीं है। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जैसे मैथ के क्वेश्चन है, तो वहां पे आपको जो है मतलब सबूत देने की साक्ष्य या कोई मतलब जो है एफिडेविट देने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्टली आप उसका सॉल्यूशन आप दे सकते हैं, जैसे मैथ का क्वेश्चन है। तो सबसे पहले मैं लिए चलता हूं प्रश्न संख्या सात है जो ड्राइविंग पार्ट का है, और उसमें क्या दिक्कत है देखें। प्रश्न संख्या सात आप देख पा रहे हैं, ये ऑब्जेक्शन का क्वेश्चन है, आप देख पा रहे हैं। प्रश्न में पूछा है धारा एक सौ पिचासी के अनुसार शराब पीकर गाड़ी चलाने की सजा छह महीने कारावास एवं रुपए का जुर्माना होगा। तो सभी को पता है पहली बार में दस हजार और छह माह की कैद, दूसरी बार में पंद्रह हजार और दो वर्ष। तो यहां पर रुपए जुर्माना जो है वो दस हजार है, तो ऑप्शन डी होगा, बोर्ड ने ए माना है। आप रेफरेंस इसमें motor vehicle act, motor vehicle act two sorry यहाँ पे 2019 संशोधन का दे सकते हैं, या motor vehicle act 1988 section section 185, ये इसका आप रेफरेंस दे सकते हैं, बिल्कुल ये आपका कंसीडर किया जाएगा। तो इसमें ऑब्जेक्शन है, बिल्कुल ऑप्शन डी सही होगा, और जो है बोर्ड ने ऑप्शन नंबर ए को सही माना है। प्रश्न संख्या इसके अलावा है इकतीस, इकतीस में आपको डायरेक्टली मैं लिए चलता हूं। इसमें क्या दिक्कत है देखें, वन बाय वन हम सभी क्वेश्चंस पे देख लेंगे कि भी किसमें क्या दिक्कत है। और अब आ गया है आपके सामने प्रश्न संख्या इकतीस। इकतीस में है आपका आठ साल तक की आयु वाले ट्रांसपोर्ट वाहनों के फिटनेस प्रमाण पत्र। आठ साल तक की आयु वाले ट्रांसपोर्ट वाहनों की फिटनेस प्रमाण पत्र खालिस्तान के लिए वैध होते हैं। आठ साल तक मैंने आपको बताया न्यू रूल जो है फिटनेस का, दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो, यानी आठ साल तक दो दो वर्ष में, आठ साल तक तो दो दो का, उसके बाद एक एक का, ठीक है। तो यहां पर आठ साल तक की आयु वाले मतलब सीधा सा मतलब है जो न्यू ट्रांसपोर्ट व्हीकल होंगे उनको फिटनेस दो दो साल के लिए जारी किए जाएंगे। तो option number B right answer होगा, जबकि बोर्ड ने डी माना है, डी गलत है और बी इसका राइट आंसर होगा। तो ये भी ऑब्जेक्शन में जाता है। और इसका जो सबूत है, ऑफिशियल जो ऑर्डर है, मैं आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे आपको इन सभी क्वेश्चंस के जो है सॉल्यूशन या जो है सबूत आपको पेश कर दूंगा। मैं आपको टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप पे आपको भेज दूंगा, आप वहां से जरूर ले लीजिएगा। तो इसमें भी एक डाउट है, आप इसमें भी श्योर हो जाएं। इसके अलावा लिए चलता हूं मैं तीसरे क्वेश्चन पे। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रश्न संख्या चौदह आपके सामने आया है और इसमें पूछा क्या है, इसमें पूछा चौदह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर व्यास के वृत्तीय डिस्क की परिधि क्या होगी। पाई का मान बाईस बट्टा सात आपको मानना है, आप सभी को पता होगा। परिधि का जो सूत्र होता है two pi R, two pi R होता है और पाई का मान आपके पास में है दो गुणा पाई का मान बाईस बट्टे सात और आर, आर होती है त्रिज्या, यहां पर दिया गया है व्यास। जो बच्चे इस व्यास को ही आर मान लिया था वो गलत कर गए। आपको पता है जो व्यास होता है उसका आधा होता है क्या, त्रिज्या। तो यहां पर सात त्रिज्या हो जाएगी। तो यहां पर आप चौदह बट्टे दो लिखें या सात लिखें, एक ही बात है, मैंने सात लिख दिया है क्योंकि आर यहाँ पे व्यास चौदह है तो आर सात हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि त्रिज्या का डबल होता है ना व्यास, तो सात से सात कट हो जाएगा, बाईस दूनी चौवालीस। Option number C right answer होगा। बोर्ड ने डी माना है तो यहां पर यह गलत हो जाएगा, right answer option number C. तो ये भी ऑब्जेक्शन है, आप ये सॉल्यूशन भी लिख सकते हैं, क्वेश्चन का मैथ का सॉल्यूशन करके आप इसकी पिक्चर जो है आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, आपका कंसीडर यहाँ पे बिल्कुल किया जाएगा। तो यहाँ पर एक चीज याद रखना, ये पर्सन आप अपने पेपर में किस हिसाब से वो देख लेना भी, क्वेश्चन आईडी वगैरह है ना, आप थोड़ा सा मिलान कर लेना, गलत मत कर देना। ये मेरा जो है ना हैवी व्हीकल ड्राइवर का पेपर है और जो भी है इसमें आप क्वेश्चन आईडी का थोड़ा ध्यान रखना, आप अपनी आईडी से आप ऑब्जेक्शन लगाना। मैं लिए चलता हूं अगले प्रश्न पे। पंद्रह नंबर प्रश्न आप देख पा रहे हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न में पूछा है यहाँ पर सीमेंट की एक बोरी का भार छह पॉइंट आठ किलोग्राम, मैं लिखा हूं यहाँ पे सीमेंट और इसका वजन है छह पॉइंट आठ किलो गुणा, ठीक है, और रेत की एक बोरी का भार है सात पॉइंट पच्चीस। अब मैं लिख देता हूं रेत की बोरी, ये हो गई रेत आपकी, रेत की बोरी का सात पॉइंट पच्चीस, ठीक है। अब आपको है जो कि सीमेंट की बोरी से अधिक है, ठीक है। एक लोरी जो कि अधिकतम दो सौ किलोग्राम, दो सौ किलोग्राम जो है एक चक्कर में, एक बार में दो सौ किलोग्राम एक बार में वो वजन ले जा सकती है, ठीक है, भार वहन कर सकती है। उसके द्वारा निर्माण स्तर पर माना कि ये ए स्थान है, अब यहां से उसको जाना है बी जगह पे, यहां निर्माण कार्य चल रहा है, ठीक है, निर्माण कार्य चल रहा है। सीमेंट की 25 बोरियां तथा रेत की भी 25 बोरियों की आपूर्ति की जानी है, मतलब कि इसको यहां पर 25 से गुणा कर दो और इसको भी 25 से गुणा कर दो। तो यहां पर आप सबको पता है इसका हो जाएगा 170 किलो, 170 किलो, इसका हो जाएगा एक सौ इक्यासी।
पांच किलोग्राम आप गुणा करेंगे तो। रेत तथा सीमेंट की सभी बोरियों की आपूर्ति करने के लिए लोरी को कम से कम कितनी बार आना जाना होगा? आना जाने का मतलब है कितने चक्कर लगाने होंगे, कितने चक्कर लगाने होंगे, कितने राउंड इसको देने होंगे। तो यहां पर हम देखते हैं दोनों का योग भी कर, एक बार में 200 किलोग्राम ले जा रहा है तो दोनों का योग 170 प्लस 181.5 करते हैं तो 17 34 35 तो हो जाएगा, कितना हो जाएगा, एक, ये हो जाएगा एक सात आठ चौदह पंद्रह को पांच हाथ की एक और तीन, ठीक है, तो यहाँ पे तीन सौ इक्यावन पॉइंट मतलब पांच किलोग्राम हो जाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक बार में 200 किलोग्राम ले जा रहा है तो यहाँ पर एक बार में जाएगा नहीं, दूसरा चक्कर भी उसको लगाना पड़ेगा, ठीक है, मतलब कि दो चक्कर हो जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि भाई वो एक बार जाएगा, एक बार आएगा, एक बार जाएगा, इसको डबल माने तो भी माना कि पहले देखो यहां से यहां है, है ना, तो यहां है, तो यहां पर देखो ये इस हिसाब से सही हो सकता है, जैसे पहले सामान पहुंचाया है ना, वापस आया, अब लेने के लिए वापस सामान ले गया, यहां पहुंच तो गया लेकिन जहां से स्टार्ट हुआ है यहां पे वापस पहुंचा नहीं है ना, ये बी पे रह गया है। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर निकल रहा है, लेकिन ये दोनों से आना जाना करना होगा, कितनी बार आना जाना करना होगा। यहां पर देखो पर्सन की लैंग्वेज थोड़ी सी है वो इस हिसाब से डिफिकल्ट लग रही है कि इसने मतलब कि जो सामान पहुंचाना है तो कितनी बार आना जाना करना होगा। तो यहां पर अगर हम ऐसे देखें तो ये एक, ये दो, ये तीन हो रहा है बिल्कुल, लेकिन ये मतलब कि राउंड कितने हुए, ये आना और जाना को अलग अलग काउंट नहीं करना, कम से कम कितनी बार आना जाना करना। आना जाना का मतलब है चक्कर लगाना, एक पूरा राउंड हो जाएगा। तो यहाँ पर मेरे हिसाब से जो आंसर है ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो आप इसको भी जो है ऑब्जेक्शन में ले सकते हैं। बाकी अब ये पर्सन की जो लैंग्वेज है थोड़ी सी इस हिसाब से इन्होंने पता नहीं साधु ने कैसे लिखी है, थोड़ा सा समझ ही नहीं आ रहा कि ये आना और जाना कैसे इनको कंसिडर करेंगे। तो इस हिसाब से तीन भी मान सकते हैं, दो भी मान सकते हैं। और इस भाई ने क्या किया है देखें, अच्छा इस भाई ने भी जैसे मैं सोच रहा हूं वैसे ही इन्होंने किया है। तो इस हिसाब से दो चक्कर इनको लगाने पड़ेंगे, दो या चार में से मेरे हिसाब से जो ऑप्शन है वो सही होना चाहिए, या तो दो होगा या चार होगा, तीन ऑप्शन किसी भी हालत में नहीं होगा, क्योंकि कोई भी यात्रा जो होती है वो तभी कंप्लीट होती है जब आप गंतव्य स्थान पे वापस आप पहुंचते हैं। कोई भी चक्कर होगा तो यहां पर आपको पता होना चाहिए कि भाई मतलब सामान पहुंचाना है तो जाके वापस आएगा तब एक चक्कर होगा, है ना। तो वो बात है, आपको थोड़ा सा इसको समझना है और इस हिसाब से इसका ऑप्शन नंबर जो है एक या सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये भी एक ऑब्जेक्शन का क्वेश्चन है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन जो जीके का है उसको मैं आपको लिए चलता हूं। क्वेश्चन नंबर जीके का बारह है, मैंने नोट कर रखे हैं और इसको आप देख पा रहे हैं, सौर प्रणाली में हरा ग्रह ग्रीन जो प्लेनेट है, तो यहाँ पे वरुण को ऑप्शन सही माना गया है, लेकिन वरुण नहीं, यहाँ पे अरुण होगा। क्या होगा? वरुण नहीं, जो ग्रीन ग्रह होता है वो अरुण है, तो अरुण ऑप्शन में नहीं है, तो ये भी एक ऑब्जेक्शन है, ठीक है। तो इसको भी आपको थोड़ा सा कंसीडर करना है। ऑब्जेक्शन के लिए आप सबमिट इसको कर सकते हैं, रेफरेंस आप किसी भी बुक्स का दे सकते हैं। ये मैंने आप देख पा रहे हैं, मैंने गूगल में भी सर्च करा है, हरा ग्रह किसे कहते हैं, तो सही उत्तर है अरुण। अरुण इसे हरित ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। इसके वातावरण में मीथेन गैस की मात्रा अधिक होने के कारण यह हरे रंग का दिखाई देता है, ठीक है। और ये टेक्स्ट बुक का भी देखो सोल्यूशन आप देख पा रहे हैं, कोई सी बुक आपको मिल जाएगी। हरा ग्रह कौन सा होता है, वरुण ग्रह को हरे रंग का ग्रह, अच्छा इसमें ये भी आया देखो, वरुण ग्रह को हरे रंग का ग्रह कहा जाता है क्योंकि इसमें हाइड्रोजन गैस और कुछ मात्रा में मीथेन गैस पाई जाती है और इसमें वातावरण में गैस मिलती, पता नहीं। ये थोड़ा सा जो बुक्स है मैं आपको एक प्रॉपर गाइड आपको बता दूंगा जिसमें जो है वरुण भी लिखा हुआ है। ग्रीन ग्रह कौन सा है, गूगल क्या बता रहा है देखें। सौर मंडल के आठवें ग्रह वरुण को ग्रीन प्लेनेट या हरा ग्रह कहा जाता है। ट्राइटन और प्रोटेसस दो उपग्रह इसके सबसे बड़े उपग्रह, ठीक है। और, और भी देखते हैं ग्रीन ग्रह किसे कहा जाता है, सौरमंडल में हरा ग्रह कौन सा है, यूरेनस को हरा ग्रह कहा जाता है, ठीक है। और इसमें सौरमंडल को किस ग्रह को हरा ग्रह कहा जाता है, हरा ग्रह का नाम है यूरेनस, ठीक है। और हरित ग्रह के नाम से जाना जाता है, मीथेन इसमें ज्यादा है, ठीक है। पीला ग्रह कौन सा, लाल ग्रह कौन सा है, नीला ग्रह कौन सा है, तो इस टाइप से ये थोड़ा कंफ्यूजन का मामला है, बाकी देखेंगे इसके ऊपर। और ये एक और इंग्लिश का क्वेश्चन जो है वहां पे भी डाउट है, मैं आपको उसके ऊपर भी लिए चलता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ब्लैंक स्थान यहाँ पे दिया गया है, आर्टिकल का यूज करना है आपको। और hundred boys come out from school, आप देख पा रहे हैं हंड्रेड यानी सौ, बॉयज यानी लड़के। अब एक चीज बताऊं मैं आपको, ये डिफाइन हो चुके हैं, ये एक पार्टिकुलर जो है बॉयज की बात हो रही है, पार्टिकुलर बॉयज कौन से, वो हंड्रेड बॉयज मतलब सौ लड़के। Hundred boys come out from school यानी स्कूल से सौ लड़के बाहर निकलते हैं, तो वो सौ लड़के फिक्स है, कौन से, जो स्कूल में पढ़ते हैं वो बाहर निकलते हैं या निकल रहे हैं। तो यहाँ पे एक फिक्स अगर संज्ञा या सर्वनाम का यूज हो तो उससे पहले एक फिक्स आर्टिकल का यूज होगा, तो डेफिनेट आर्टिकल का यूज होगा। यहाँ पे ए और एन जो है इनडेफिनेट आर्टिकल है, और हंड्रेड बॉयज, हंड्रेड बॉयज जो है एक जो है डेफिनेट जो है नाउन एज ए नाउन प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पे द का इस्तेमाल होगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। बी बोर्ड ने माना है तो ये गलत होगा, ए और एन नहीं होगा, द इसका राइट आंसर होगा। तो इसको भी थोड़ा सा आप विचार कर सकते हैं। बाकी इंग्लिश ग्रामर का जो आपके ज्ञाता है, आपके कोई गुरु है, तो आप उनसे भी डिस्कशन कर सकते हैं इस क्वेश्चन को लेकर। मेरे हिसाब से इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी द होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये इतने क्वेश्चन थे जो कि यहाँ पे डाउट वाले क्वेश्चन हैं, तो आप इनके ऊपर थोड़ा सा आप ध्यान से और थोड़ा सा विचार विमर्श करके ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। ऑब्जेक्शन लगाने की जो लास्ट डेट है वो बाईस से फरवरी रखी गई है, तो उससे पहले पहले आप इनके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाएं। मैं दो तीन क्वेश्चंस के जो डाटा है आपको मैं टेलीग्राम चैनल पे भेज दूंगा, उसके बेसिस पे आप यहाँ पे ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इस पेपर का फुल सॉल्यूशन देखने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारा जो ऑफिशियल टेलीग्राम है, वहां पे हमने फुल सॉल्यूशन का लिंक दे रखा है, और आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जा सकते हैं, फुल सॉल्यूशन का लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा।
तो आप उनसे पूरा पेपर देख सकते हैं। एक एलएमबी का पेपर हुआ था, एक एचएमबी का पेपर हुआ था। मैं आपको बताना चाहूंगा दोनों के पेपर सेम है भाई, एलएमबी और एचएमबी दोनों के पेपर क्या है, सेम है भाई। तो आप ये न देखें कि गुरुजी एलएमबी वाला करवाओ, दोनों सेम पेपर है भाई। मैं बता दूं एक भी पर्सन इधर उधर नहीं है, तो आपको यहाँ पर डरने की आवश्यकता नहीं है। दोनों पेपर सेम आए हैं, लेकिन कट ऑफ अलग अलग रहेगी दोनों की, पोस्टें अलग अलग है। पोस्ट ड्राइवर थी इसलिए दोनों का पेपर सेम दे दिया है, है ना। तो बाकी एकदम अच्छा पेपर निकला और जो बच्चे पढ़ के गए हैं उनका काफी अच्छा स्कोर है। आप भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपका क्या स्कोर है और कौन सी कैटेगरी। आप एक गूगल फॉर्म का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप उसके माध्यम से जो है यहाँ पे बता सकते हैं कि आपका स्कोर क्या है और किस हिसाब से आपने तैयारी करी है। तो आप बिल्कुल फीडबैक अपना जरूर दीजिएगा अगर आपने Study8home से तैयारी करी है तो। बाकी उम्मीद है कि आपका स्कोर अच्छा होगा और लगभग ऑलमोस्ट अगर 70-75 का स्कोर अगर किसी का है तो आप थोड़ा सा निश्चिंत रहें, श्योर आप रह सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब का पेपर है वो 70-75 स्कोर काफी अच्छा स्कोर है और नेगेटिव मार्किंग भी थी, तो ये स्कोर एक रीजनेबल स्कोर आपका है और आप चिंता न करें, आपका बिल्कुल यहाँ पे मेरे हिसाब से हो जाएगा। बाकी आगे देखते हैं किस हिसाब से बच्चों के नंबर जो है यहाँ पे निकल के आते हैं, क्योंकि एकदम इजी क्वेश्चंस जो है यहाँ पे इंग्लिश वाले भी काफी क्वेश्चंस इजी थे, तो लेकिन वहां पे भी बच्चे गलत करके आए हैं। जीके वाले में भी पांच सात क्वेश्चन फंस गए, मैथ वाले में भी दो चार क्वेश्चन फंस गए, तो फिर यहाँ पे दो चार दो चार करके पंद्रह से बीस क्वेश्चन तो उनसे हो नहीं पाए और तो इनकी नेगेटिव मार्किंग भी हुई। तो इस प्रकार से मैं बता सकता हूं कि भी ऑलमोस्ट पच्चीस क्वेश्चन आप लेस करें तो सेवेंटी फाइव बचते हैं। तो सेवेंटी फाइव अगर किसी के है तो एकदम काफी अच्छा स्कोर है, आप डरे नहीं, काफी अच्छा स्कोर आपका है। तो किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आप जो है व्हाट्सएप पे हमें मैसेज कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी आपको लगती है, नंबर है आठ सात छह चार एक आठ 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 चार आठ, तो इस नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। मैं दोबारा बता देता हूँ, आठ सात छह चार एक आठ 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 चार आठ, ये जो नंबर आपको दिखाई दे रहे हैं, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज के माध्यम से कोई भी क्वेरी आपकी है तो आप उस क्वेरी को हमारे पास में फॉरवर्ड कर सकते हैं और बिल्कुल हम आपकी मदद करेंगे। व्हाट्सएप पे मैसेज करना है गुरुजी, है ना, हाँ ठीक है, फोन कॉल मत करना, व्हाट्सएप पे मैसेज करना है। तो धन्यवाद, थैंक यू सो मच।